दोस्तों, जब आप wordpress या ब्लॉगर में अपने website बनाने के बारे में सोचते हैं तो सबसे पहला चीज जो दिमाग में आता है वो है डोमेन नेम। बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है कि डोमेन नेम क्या है, कौन सा डोमेन नेम बाय करना चाहिए, क्योंकि जब आप डोमेन बाय करने जाते हो तो वहां पे अलग-अलग प्रकार के डोमेन नेम आपको देखने को मिलते हैं। Dot com, dot net, dot O R G, dot in, ऐसे कई सारे एक्सटेंशन के साथ डोमेन नेम आपको देखने को मिलता है। तो ऐसे में एक सवाल सभी के मन में आता है, कौन सा डोमेन नेम बाय करे, कौन सा डोमेन बेस्ट है आपके website के लिए और कहां से डोमेन बाय करें। तो आज हम इन्हीं सब टॉपिक्स के ऊपर बात करेंगे। चलिए सबसे पहले जान लेते हैं डोमेन होता क्या है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजदीप मिश्रा और मैं आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल website गाइड हिंदी में, जहां पे आपको हर रोज website रिलेटेड कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद साइड में जो बेल आइकॉन है उस पर क्लिक करके अगर आप ऑल नोटिफिकेशन को एनेबल कर देते हो तो जब भी इस चैनल पे मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। What is a domain name? Domain name क्या है? दोस्तों, डोमेन नेम आपके website का नाम होता है। जैसे कि मेरे website का नाम है राजदीप मिश्रा डॉट कॉम। इसको आप web address या डोमेन नेम बोल सकते हो। जिस सिस्टम से आपके डोमेन नेम को ऑपरेट किया जाता है या चलाया जाता है उसे डोमेन नेम सिस्टम या शॉर्ट फॉर्म में DNS कहा जाता है। DNS में आपके डोमेन से रिलेटेड सारा इंफॉर्मेशन स्टोर रहता है, जैसे कि डोमेन का IP address और भी बहुत सारा इंफॉर्मेशन। तो बहुत सारे लोग जानना चाहेंगे क्या डोमेन नेम जरूरी है, क्या बिना डोमेन नेम के भी किसी website तक पहुंचा जा सकता है? तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूंगा, शुरुआती दौर में डोमेन नेम या web address या जैसे कि राजदीप मिश्रा डॉट कॉम ये ना होकर IP address हुआ करता था। IP address का फुल फॉर्म होता है internet protocol address. IP address एक लॉजिकल एड्रेस होता है जो नंबर्स के फॉर्म में होता है। एक वेब पेज या एक website या कोई भी ऐसा चीज जो इंटरनेट के साथ जुड़ सकता है उसका एक स्पेसिफिक IP address होता है, ताकि एक डिवाइस दूसरे डिवाइस के साथ इंटरनेट के थ्रू कनेक्ट हो सके। दोस्तों, आपके मोबाइल फोन और कंप्यूटर का भी IP address होता है, क्योंकि ये सब डिवाइस भी इंटरनेट के साथ कनेक्ट हो सकते हैं। IP address बिल्कुल आपके मोबाइल नंबर की तरह होता है। जैसे अगर आपको किसी एक पर्सन से बात करना होता है तो आप उसके कॉन्टैक्ट नंबर को डायल करते हो, कॉल लगाते हो और उस इंसान से बात करते हो। वो स्पेसिफिक मोबाइल नंबर किसी एक स्पेसिफिक इंसान के नाम पे ही अलॉटेड होता है। क्या ऐसा कभी होता है कि आप आज किसी एक स्पेसिफिक नंबर पे कॉल लगा रहे हो तो कॉल किसी एक इंसान के पास जा रहा है, कल फिर से उसी नंबर पे कॉल लगा रहे हो तो किसी दूसरे इंसान के पास कॉल जा रहा है? नहीं, ऐसा नहीं होता है। बिल्कुल उसी तरीके से हर एक डिवाइस का एक स्पेसिफिक IP address होता है ताकि कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश हो सके। IP address आज भी खत्म नहीं हुआ है, हर एक website का एक स्पेसिफिक IP address होता है। तो IP address से ही जब किसी एक website तक पहुंचा जा सकता है तो डोमेन नेम या web address का जरूरत ही क्या है? इस चीज को समझने के लिए आपको IP address को अपने गांव या शहर के पिन कोड की तरह समझना होगा। आप 10-12 शहरों के नाम ज्यादा आसानी से याद रख सकते हो या फिर उन गांव या शहरों के पिन कोड को याद करके उन गांव या शहरों के नाम से रिलेट कर सकते हो। एज एग्जांपल मैं आपको बताता हूं, मैं अपना एड्रेस आपको कुछ इस तरीके से बता सकता हूं, मैं seven triple zero nine one पे रहता हूं, या फिर इसी चीज को कुछ इस तरीके से बता सकता हूं कि मैं कोलकाता में रहता हूं।
तो आपको कौन सा एड्रेस सुनने में अच्छा लग रहा है, कौन सा आप ज़्यादा आसानी से याद रख सकते हो? जी हाँ दोस्तों, आप किसी एक शहर का या गांव का नाम ज़्यादा आसानी से याद रख सकते हो। इस तरीके से आप बहुत सारे शहरों का नाम याद रख सकते हो, क्योंकि हमारा जो ह्यूमन ब्रेन होता है वो किसी नाम को ज़्यादा आसानी से याद रख सकता है बजाय एक नंबर के। कंप्यूटर के लिए नंबर से कम्युनिकेट करना ज़्यादा आसान है, इसीलिए अभी तक IP address खत्म नहीं हुआ है। इसीलिए हर एक डिवाइस जो Internet के साथ कनेक्ट हो सकता है, जुड़ सकता है, उसका एक स्पेसिफिक IP address होता है। अगर आप अपने मोबाइल पे या कंप्यूटर के वेब ब्राउजर में Rajdeep Mishra dot com type करते हो, एंटर प्रेस करते हो, तो आपका device directly Rajdeep Mishra dot com से कनेक्ट नहीं हो सकता है। किसी भी website को एक्सेस करने के लिए, उसके इंफॉर्मेशन को रीड करने के लिए उस website का IP address चाहिए और इस काम में आपके डिवाइस का हेल्प करता है DNS यानी Domain Name System या डोमेन नेम सर्वर, जो भी आप बोलिए। DNS का काम यही होता है। जब भी आप अपने वेब ब्राउजर में किसी एक website को टाइप करते हो, एंटर प्रेस करते हो, तो सबसे पहले एक रिक्वेस्ट DNS के पास जाता है। DNS रिप्लाई में उस website का IP address सेंड करता है और फिर जाके वो website आपके वेब ब्राउजर में ओपन होता है और आप उस website के सारे कंटेंट को एक्सेस कर सकते हो, रीड कर सकते हो। दोस्तों, जब आप किसी एक website को ओपन करते हो तो website के Domain Name के शुरू में HTTP या HTTPS ऐसा लिखा हुआ आता है। क्या आपने कभी नोटिस किया है? अगर नहीं किया है तो आज ही किसी एक website को ओपन करके शुरू में देखिए HTTP या फिर HTTPS कुछ ना कुछ लिखा हुआ आएगा। ये जो HTTP या HTTPS है इसको प्रोटोकॉल कहा जाता है। Protocol mean set of rules in digital communication system. Internet के कुछ ऐसे रूल्स जो हर एक website को फॉलो करने पड़ते हैं। HTTP का फुल फॉर्म होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल और HTTPS का फुल फॉर्म होता है hyper text transfer protocol secure. HTTPS protocol के साथ ओपन होने वाले website ज़्यादा सिक्योर होते हैं। इन website को आसानी से हैक नहीं किया जा सकता है और इन website में अगर आप अपना कुछ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करते हो, जैसे कि पेमेंट के टाइम पे अगर आप अपना पेमेंट डिटेल्स यहाँ पे प्रोवाइड करते हो या अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी ये सब प्रोवाइड करते हो तो वो सेफ होता है। अभी के टाइम पे website रैंक करवाने के लिए HTTPS लेना ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। HTTPS प्रोटोकॉल लेने के लिए SSL सर्टिफिकेट चाहिए होता है। क्लाउडफ्लेयर का यूज़ करके भी आप बिल्कुल फ्री में HTTP से HTTPS में कन्वर्ट कर सकते हो। खैर, इन सब के बारे में आगे इस चैनल में डिटेल्स में कभी ना कभी डिस्कस जरूर होगा। H T T P S W W W dot Rajdeep Mishra dot com, यहाँ पे HTTPS प्रोटोकॉल है। राजदीप मिश्रा जो है ये है Domain Name. WWW जो है इसको सब डोमेन कहा जाता है, सब डोमेन नेम कहा जाता है। WWW का फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड वाइड वेब और यहाँ पे डॉट कॉम जो है इसको डोमेन एक्सटेंशन कहा जाता है। डोमेन अलग-अलग एक्सटेंशंस के साथ आते हैं, जैसे कि dot in, dot net, dot O R G, dot E D U, ऐसे बहुत सारे एक्सटेंशंस आपको देखने को मिल जाएंगे। तो अगर कोई अपने वेब ब्राउजर में गलती से H T T P S W W W dot Rajdeep Mishra dot com के जगह पे या सिंपली राजदीप मिश्रा डॉट कॉम के जगह पे कोई अगर Rajdeep Mishra dot in, dot O R G, dot net ये सब अगर यूज़ करता है, एंटर प्रेस करता है, तो वो मेरे website में ना आकर किसी दूसरे के website में पहुंच जाएगा। अगर कोई दूसरा पर्सन उस डोमेन नेम को अपने नाम पे रजिस्टर्ड करके रखा है, उस पर एक website बना के रखा है, तो वो उस website में चला जाएगा। वो जो ट्रैफिक है, वो जो व्यू है, वो उस पर्सन को मिल जाएगा। ये प्रॉब्लम ना हो इसीलिए गूगल जैसे और भी कई सारे बड़े कंपनीज जब अपना डोमेन बाय करते हैं तो वो मल्टीपल एक्सटेंशंस के साथ डोमेन बाय करता है। जैसे गूगल ने Google dot com, Google dot in, Google dot co in, Google dot net ऐसे और भी बहुत सारे अलग अलग एक्सटेंशन के साथ डोमेन बाय करके रखा है। अभी अगर कोई गलती से गूगल डॉट कॉम के जगह पे गूगल नेट ओपन करता है तो वो रिडायरेक्ट होकर गूगल डॉट कॉम पे ही जाएगा। वैसे ही अमेजोन ने भी करके रखा है, अलग अलग कंट्री कोड डोमेन को बाय करके रखा है और जिस भी कंट्री कोड डोमेन पे आप जाइए आप अमेजोन के website तक ही पहुंचोगे। जो ट्रैफिक है वो अमेजोन को ही मिलेगा। डोमेन नेम और एक्सटेंशन मिलके एक यूनिक नाम बनाता है जो किसी एक स्पेसिफिक पर्सन के नाम पे ही रजिस्टर्ड हो सकता है। जैसे कि राजदीप मिश्रा डॉट कॉम अभी मेरे नाम पे रजिस्टर्ड है, तो कोई और पर्सन इस डोमेन को स्पेसिफिक राजदीप मिश्रा डॉट कॉम को बाय नहीं कर सकता, अपने नाम पे रजिस्टर्ड नहीं करवा सकता। Which domain is best for your website? कैसे पता लगाए कौन सा डोमेन बाय करना चाहिए, कौन सा डोमेन खरीदे? देखिए, टॉप लेवल डोमेन्स अच्छे होते हैं। टॉप लेवल डोमेन्स जो होते हैं वो ज्यादा आसानी से रैंक होते हैं। इसके कुछ एग्जांपल्स मैं आपको बताता हूँ। Dot com, dot O R G, dot net, dot E D U, ये सभी टॉप लेवल डोमेन्स के कुछ एग्जांपल्स है। ये सब एक्सटेंशंस अगर आप लेते हो तो आपका जो डोमेन होगा वो आसानी से रैंक हो जाएगा। किसी को अगर कमर्शियल website बनाना है तो वो डॉट कॉम एक्सटेंशन को सिलेक्ट करेगा। अगर एजुकेशनल website बनाना है तो डॉट ई डी यू, अगर गवर्नमेंट website है तो उसमें आपको डॉट जी ओ भी एक्सटेंशन देखने को मिलता है। अभी country code top level domains भी होते हैं जिनको देख के ही आप पता लगा सकते हो ये जो डोमेन है ये किस कंट्री का है। जैसे कि डॉट इन एक्सटेंशन के साथ आने वाले सभी डोमेन्स स्पेसिफिकली इंडिया के डोमेन्स हैं, किसी ना किसी एक इंडियन के नाम पे ही रजिस्टर्ड है। किसी दूसरे कंट्री का कोई पर्सन डॉट इन डोमेन को अपने नाम पे रजिस्टर्ड नहीं करवा सकता है। और country code top level domain में सबसे ज्यादा ट्रैफिक अपने कंट्री के लोगों से ही आता है। तो अगर आपने सोच लिया है कि आपका website किस रिलेटेड होगा, उसमें आपको कौन से कंट्री का ज़्यादा ट्रैफिक चाहिए, तो आप country code top level domain purchase कर सकते हो। और अगर आपने नहीं सोचा है कि कौन से कंट्री का आपको ट्रैफिक चाहिए या किस स्पेसिफिक टॉपिक पे आपका website होगा, तो आप डॉट कॉम डोमेन को परचेज कीजिए। डॉट कॉम डोमेन अच्छा है, टॉप लेवल डोमेन्स में से सबसे अच्छा डोमेन डॉट कॉम को माना जाता है। तो डॉट कॉम डोमेन में आपको आसानी से ज़्यादा ट्रैफिक और व्यूज़ भी मिल जाता है। डोमेन नेम जब भी आप परचेज करो तो तीन चीज़ों को आपको हमेशा ध्यान में रखना होगा। नंबर वन, आपका डोमेन नेम ऐसा होना चाहिए जिसे लोग आसानी से याद रख सकें।
नंबर टू, आपका डोमेन नेम ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए। शॉर्ट डोमेन नेम अच्छा होता है, 15 कैरेक्टर से नीचे का डोमेन नेम अच्छा होता है। नंबर थ्री, आपके डोमेन नेम में अगर कीवर्ड है तो डोमेन नेम को काफ़ी अच्छा माना जाता है। जैसे कि अगर आप हेल्थ टॉपिक के ऊपर या किसी भी एक स्पेसिफिक टॉपिक के ऊपर आपका website है, आपका जो भी टॉपिक है उस रिलेटेड कीवर्ड अगर आपके डोमेन नेम में है, जैसे कि हेल्थ टॉपिक के ऊपर बना हुआ एक website के डोमेन नेम में अगर हेल्थ या फिर हेल्दी ये सब कीवर्ड होगा तो उस डोमेन को काफ़ी अच्छा डोमेन माना जाएगा। एज एग्जाम्पल मैं आपको बता सकता हूँ हेल्थ डॉट कॉम या हेल्दी डॉट कॉम या हेल्थ टिप्स डॉट कॉम या हेल्दी डाइट डॉट कॉम, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स होते हैं, आप समझ गए होंगे। कुछ इस तरीके से आप अपने डोमेन नेम को सिलेक्ट कर सकते हो, वो एक अच्छा डोमेन माना जाएगा।
डोमेन कहाँ से खरीदे? वैसे तो बहुत सारे वेबसाइट्स है जहाँ पे आप डोमेन परचेज कर सकते हो, बट जो पॉपुलर वेबसाइट्स है जहाँ पे आप चीप प्राइस में बेस्ट डोमेन बाय कर सकते हो, उनका लिस्ट आपके सामने है। मैं पर्सनली Godaddy एंड Hostinger से डोमेन परचेज करता हूँ। बाकी इन सभी वेबसाइट्स के लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन पे मिल जाएगा। आज आपने डोमेन के बारे में जाना, नेक्स्ट वीडियो में आप जानोगे होस्टिंग के बारे में। नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन अपने फोन एंड ईमेल में पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को एनेबल करें। This is a new channel और ये चैनल तभी ग्रो करेगा जब आप सब मिलके सपोर्ट करोगे। So please support this channel, please support this video. आपका एक लाइक मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे और भी वीडियोस बनाने में। Thank you for watching this video.